अर्मान मलिक चंद्रिका दिक्षित और नैजी को एक्सपोज कर रही हैं लवकेश और विशाल और सना मकबुल ये डिसकशन रूम में सब बाते चल रही हैं और इनकी बाते जो है बाहर खड़े होके बात्रों मेरिया की दिवार से कान लगा के अर्मान मलिक और जो रनवीर है अब जो है काफी बड़ा बवाल जो है घर में चालू हो रहा है तो चलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को बताती हूँ कि आखिरकार यहां पर कौन सी बात जो है अर्मान मलिक और रनवीर ने सुल ली है तो ये बाते जो है चल रही थी जहाँ पर मैंने पहले भी बोला था कि रोटियां जो है वो उठा के अर्मान मलिक लेके आया है कि ये कुसी कुटे को भी रोटी ऐसी डाल नहीं सकते हैं तो ये चाहता था कि कहीं न कहीं लड़ाई जरूर हो इसको मुद्दा जरूर मिले तो मतलब कि मैंने सही वो सब चीजे पकड़ी थी और आप लोगों ने देखके बना लिए अगर जलती है वो कच्ची रह जाती है और फिर जो है कुछ ना कुछ बोलता रहता है अर्मान तो वहाँ पर विशाल बोलता है कि यार मैंने कोई वहाँ पर नेजी जो है वो अपने ही सब चीजे बना रहा था ये कुछ मटन मटन बना रहा था तो मैं ब पड़ी थी ये अर्मान जो है वो रोटिया नहीं उठाया वो जो सही वाली रोटिया थी उनको छोड़के जो जली वाली रोटिया थी वो उठाके कैमरा के सामने लेके जाके और तेरे को दिखाने की बात कर रहा है कि ये तो कुत्ते भी नहीं खाती हैं तो ये सब बाते जो ह बाहर दिवार से कान लगा के कौन सुन रहा है अर्मान और रनवीर और फिर आगे जो है चंद्रिका के बारे में बात होती है कि चंद्रिका बोल रही है कि चने जो है वो चने जो है वो कच्चे रहे गए हैं तो जहां पर विशाल बोलते हैं कि अच्छा जब चने जब चने उ पूरा बॉल मेरे सामने खतम किया यानि कि यहां पर यह भी मुद्ध ढूंडने की कोशिश कर रही है यह भी जो है ड्रामा कर रही है चंद्री का दिक्षित इसके उपर असर हो रहा है अर्मान मलिक का आगे आती है नैजी की बात कि जो नैजी है जब मतलब कि उसने गलती की यह लोगों के चहरे जो है जो सामने आ रही है यह लोग इनके चहरे एक्सपोज कर रही हैं वो ही चीज जो है बाहर खड़े होके अर्मान और रनवीर सुन रही हैं अब देखते हैं कि आगे आखिरकार इस घर में महाल क्या चलता है लगातर आप तक पहुंचाती रहूंगे घर के अंदर की अपडेट और गॉसिप जो सुनते रही है कैसी लग है मेरी गॉसिप उसके बारे में भी जरूर बताईए